Good evening, dear students. Let us discuss about uh, working of uh, synchronous motor. Synchronous motor या तुल्यकालिक मोटर की वर्किंग आज डिस्कस करेंगे। इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में अगर बात करें तो इसका कंस्ट्रक्शन वही है जो SYNCHRONOUS जनरेटर का होता है। हम आपको पहले ही बता चुके हैं, this is synchronous machine, synchronous machine and it can work as a generator, जिसको अल्टरनेटर बोलते हैं, and it can work as a motor. तो ये संरचना सेम है, इसको जनरेटर की तरह भी यूज कर सकते हैं, मोटर की तरह भी यूज कर सकते हैं। ये SYNCHRONOUS मशीन का कंस्ट्रक्शन है, बट फ़र्क है जब इसको जनरेटर की तरह यूज़ करेंगे तो यहाँ पे ये है prime mover, this is prime mover. हम इससे इसको घुमाएँगे, यहाँ से मैकेनिकल एनर्जी मिलेगी, इनपुट, इनपुट देंगे यहाँ पे, इसको घुमाएँगे, इसको घुमाएँगे, जनरेटर घूमेगा, इसमें थ्री फेस इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलेगा, आउटपुट, आउटपुट मिलेगा। ये होगा जनरेटर के केस में, this is input and this is output. तो ये मोटर जब वर्क करेगा एज ए मोटर तो क्या होगा, हम यहाँ पे three phase electrical energy output नहीं बल्कि थ्री फेस इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनपुट करेंगे। इनपुट करेंगे तो ये रोटेट करेगा, ये शाफ्ट रोटेट करेगा तो इसको रोटेट करेगा, तो ये प्राइम मूवर नहीं होगा, तो ये क्या होगा, ये होगा मैकेनिकल लोड, लोड होगा ये, दिस इज मैकेनिकल लोड, ये घुमाने के लिए काम आएगा, and this, this is output now. तो क्रिया उल्टी है यहाँ पे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, three phase electrical energy input करेंगे और आउटपुट क्या मिलेगा, मैकेनिकल एनर्जी। हालाँकि इसमें थ्री फेस इलेक्ट्रिकल एनर्जी के साथ साथ डीसी सप्लाई की भी ज़रूरत पड़ती है, आ, फील्ड वाइंडिंग को देने के लिए। फील्ड वाइंडिंग में डीसी लगती है, इसलिए थ्री फेस एसी भी चाहिए इस मोटर को का-, वर्क करने के लिए और डीसी सप्लाई भी चाहिए, इसीलिए इस मोटर को जनरली बोलते हैं doubly excited motor, doubly excited motor. ये डबली एक्साइटेड मोटर क्यों कहते हैं, because we need two types of supply, one is, uh, three phase AC and second is, uh, DC supply. DC की भी ज़रूरत होती है, थ्री फेस एसी की भी, इसीलिए इसको बोलते हैं डबली एक्साइटेड, uh, मोटर। देखिए, अ, कंस्ट्रक्शन है ये SYNCHRONOUS मशीन का, हम बता चुके हैं। तो कंस्ट्रक्शन में हम वही पार्ट्स, अ, आप रिपीट कर लीजिए, सभी वही पार्ट्स होते हैं जो SYNCHRONOUS जनरेटर या अल्टरनेटर के होते हैं। ये SYNCHRONOUS मशीन का कंस्ट्रक्शन है, इसके बारे में आप पहले से जानते हैं, ये सब क्या-क्या है सब जानते हैं, यू नो एवरीथिंग। अब हम इसके वर्किंग पे बात करेंगे, कैसे वर्क करता है। देखिए स्टेटर वाइंडिंग पे हम यहाँ थ्री फेज सप्लाई देंगे और रोटर वाइंडिंग में देंगे डीसी। इसको एक्साइटेशन करंट या डीसी सप्लाई देखिए देते हैं। क्यों देते हैं डीसी सप्लाई, यहाँ पे हमको पोल प्रोड्यूस करना है रोटर में। अ, ये यहाँ साउथ है सपोज, यहाँ नॉर्थ है, एक ऑप्शन है परमानेंट मैग्नेट भी यहाँ रख सकते हैं, बट परमानेंट मैग्नेट रखने से क्या है कि फील्ड फ्लक्स फाई जो होता है वो फिर वो कांस्टेंट हो जाएगा। कांस्टेंट हो जाएगा तो चेंज नहीं कर पाएँगे, तो क्या होगा, मोटर जो है उसका पावर फैक्टर चेंज नहीं कर पाएँगे, एक्साइटेशन चेंज नहीं कर पाएँगे। इसलिए हम क्या करते हैं कि परमानेंट मैग्नेट लगाने की जगह पे यहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने से ये बेनिफिट होता है कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे फील्ड करंट का मान चेंज करते हैं तो फील्ड फ्लक्स जो है आ, वो प्रोपोर्शनल होता है। It is proportional to field current. Field current का मान बढ़ाएँगे तो फील्ड फ्लक्स जो फाई है वो बढ़ेगा। फील्ड फ्लक्स, फील्ड करंट का मान I F का मान कम करेंगे तो फील्ड फ्लक्स जो है वो भी कम होगा। So with the help of this supply and one rheostat in series with this supply, we can change the field current and field flux. Field flux change कर सकते हैं, इसीलिए ये लगाया गया है। वाइंडिंग कॉइल, कॉपर की कॉइल होती है, इंसुलेटेड होती है, इस पर डीसी सप्लाई देते हैं, ये आपको पता है। स्टेटर पे थ्री फेज सप्लाई देते हैं क्योंकि स्टेटर पे थ्री फेस वाइंडिंग होती है, आपको मालूम है। इसको आर्मेचर वाइंडिंग भी बोलते हैं, पावर वाइंडिंग भी बोलते हैं। इसी में हम देते हैं थ्री फेस इलेक्ट्रिकल एनर्जी बाहर से। तो क्या देते हैं, ये देते हैं R Y B three phase A C, R this is R, this is Y, this is B. इसका इक्वेशन लिखेंगे तो क्या होगा, V R equal to V M sine omega T, V Y equal to V M sine omega T minus one twenty, और V B equal to V M sine omega T minus two forty. ये, ये देते हैं हम सप्लाई थ्री फेस एसी। तो इससे क्या होता है, थ्री फेस वाइंडिंग में करंट प्रवाहित होती हैं, तीन करंट प्रोड्यूस होंगी बिल्कुल अपने अपने वोल्टेज जैसा। कैसा, आई फेज में जो आर फेज में करंट होगी I R equal to I M sine omega T, ये करंट प्रोड्यूस करेगी। वाई फेज की करंट है आई वाई इक्वल टू, ये करंट प्रोड्यूस करेगी अपने फेज में I M sine omega T minus one twenty, जैसा करंट वोल्टेज होगा वैसा करंट। बी फेज में जो करंट होगी ये वो होगी I M sine omega T minus two forty, ये जैसा वोल्टेज दिया था तीनों फेज में वैसी करंट प्रोड्यूस हो गई। अब ये करंट जो है क्या करेगी, तीनों अपना अपना फ्लक्स प्रोड्यूस करेंगे, तीनों अपना अपना फ्लक्स प्रोड्यूस करेंगे। पहला जो है phi R equal to phi M sine omega T, phi Y equal to phi M sine omega T minus one twenty and phi B Phi m sine omega t minus two forty. तीन फ्लक्स प्रोड्यूस होंगे अपने अपने फेस के। अब ये तीनों फ्लक्स के रिजल्टेंट से एक रिजल्टेंट फ्लक्स प्रोड्यूस होता है। ये हमने डिस्कस किया है थ्री फेस इंडक्शन मोटर के टाइम पे, जब हमने उसमें डिस्कस किया है concept of rotating magnetic field या working of three phase induction motor, वहाँ जाके आप देख लीजिए। इन तीनों फ्लक्स के रिजल्टेंट से एक फ्लक्स बनता है, उस फ्लक्स का मान कितना होता है? उस फ्लक्स का मान होता है three upon two phi m. ये रिजल्टेंट से, तीनों के रिजल्टेंट से एक फ्लक्स प्रोड्यूस होता है। तीनों के रिजल्टेंट से एक फ्लक्स प्रोड्यूस होता है, उस फ्लक्स का मान कितना होता है? उस फ्लक्स का मान होता है three phi m upon two, या इसको कह सकते हैं one point five phi m. ये फ्लक्स प्रोड्यूस होता है due to resultant of all these three flux. तीन फ्लक्स जो हैं, हमने क्या दिया? थ्री फेस एसी सप्लाई दिया। उस, उसकी वजह से क्या हुआ, यहाँ वाइंडिंग में थ्री फेस करंट प्रवाहित हुई स्टेटर वाइंडिंग में। इस थ्री फेस करंट की वजह से तीनों फेस के फ्लक्स प्रोड्यूस हुए। तीनों फेस के फ्लक्स की वजह से क्या हुआ, एक रिजल्टेंट फ्लक्स प्रोड्यूस होता है। रिजल्टेंट फ्लक्स कहाँ प्रोड्यूस होता है? स्टेटर के ऊपर। तो ये रिजल्टेंट फ्लक्स उतने पोल का होगा जितने पोल के लिए हमने यहाँ पे बनाया होगा। मान लीजिए दो पोल के लिए बनाया है तो ये दो पोल के लिए रिजल्टेंट फ्लक्स प्रोड्यूस होगा यहाँ पे स्टेटर पे। चार पोल के लिए किया होगा तो चार पोल के लिए पैदा होगा, चार पोल नॉर्थ, फिर साउथ, फिर यहाँ नॉर्थ, यहाँ नॉर्थ पैदा होगा, फिर यहाँ साउथ पैदा होगा, इसलिए चार पोल का इस तरह से। तो यहाँ मानते हैं कि दो पोल के लिए हमने वाइंडिंग की है, तो अगर स्टेटर पे दो पोल के लिए हमने वाइंडिंग की है तो दो पोल हम रोटर पे भी वाइंडिंग करेंगे, दो पोल रोटर पे भी बनाएँगे। इसलिए ध्यान रखिएगा कि synchronous motor में स्टेटर पर पोलों की संख्या और रोटर पर पोलों की संख्या हमेशा बराबर होती है, अदरवाइज synchronous motor वर्क नहीं करेगा। So number of pole on the stator and number of pole on the rotor they are exactly equal. तो ये इतना फ्लक्स पैदा होगा रिजल्टेंट फ्लक्स, इसमें फाई क्या है, रिजल्टेंट फ्लक्स का मान है। This is the resultant flux. ये रिजल्टेंट फ्लक्स कौन सा फ्लक्स है? ये तीनों फ्लक्स जो तीनों फेस में हमने करंट प्रवाहित किया है उन तीनों फ्लक्सों का परिणामी फ्लक्स है, रिजल्टेंट फ्लक्स बोलते हैं। फाई एम क्या है, आ, इसका मान कितना है? इसका मान है three upon two phi m या one point five phi m. Three upon two या वन पॉइंट फाइव क्या है? दिस इज अ कांस्टेंट, एक नियतांक है। फाई एम क्या है? The maximum value of flux produced by any one phase. किसी फेस द्वारा जो फ्लक्स प्रोड्यूस किया जा रहा है उसका मैक्सिमम वैल्यू है, अभी हम ये बता चुके हैं।
ये क्या है phi M? This is the maximum value of flux produced by any one phase. Phi M maximum value of flux produced by any one phase, किसी फेज द्वारा उत्पन्न फ्लक्स का मैक्सिमम मान है। अब ये जो फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ है ये उतने पोल क्रिएट करेगा स्टेटर पे जितने पोल के लिए हमने वाइंडिंग की है। हमने बताया कि दो पोल के लिए अगर किया है तो दो पोल पैदा होंगे स्टेटर पे इतने मैग्नीट्यूड का, उसका मान कितना होगा three upon two phi M या one point five phi M, दोनों कह सकते हैं। अब ये फ्लक्स जो है इसकी लाइन देखिए, कुछ देर के लिए भूल जाइए कि यहाँ रोटर भी है, तो लाइन की तरह से आएंगी, नॉर्थ से साउथ में जाएंगी इस तरह से। ये तो ये फ्लक्स पैदा हुआ कहाँ पे, स्टेटर पे पैदा हुआ है ये फ्लक्स। और ये फ्लक्स जो है synchronous स्पीड से रोटेट करता है, N S one twenty F upon P. ये फ्लक्स रोटेट करता है synchronous स्पीड से। स्टेटर पे जो थ्री फेज फ्लक्स का रिजल्टेंट फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ है ये रोटेट करता है synchronous स्पीड से। इसके बारे में हमने बात किया है जब इंडक्शन मोटर के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, तो प्रोबेबली हमने वीडियो नंबर छः या सात में डिस्कस किया है, आप जाके देख लीजिए। वहाँ पे हमने डिस्कस किया है कि ये इतना रिजल्टेंट कैसे आता है और वो synchronous स्पीड से क्यों घूमता है। देखिए ये synchronous स्पीड होती है, इसी स्पीड को synchronous स्पीड कहते हैं, एन एस से डिनोट करते हैं। ये होता है one twenty F upon P. इसमें वन ट्वेंटी क्या है, कांस्टेंट है। एफ क्या है, एफ है सप्लाई की फ्रिक्वेंसी। ये जो थ्री फेज सप्लाई दे रहे हैं इसकी कुछ फ्रिक्वेंसी होती है। मान लीजिए इसकी फ्रिक्वेंसी है इंडिया में फिफ्टी हर्ट्स, तो ये यहाँ पे फिफ्टी रख देंगे। और पी क्या है, पोलों की संख्या है। स्टेटर वाइंडिंग में कितने पोल के लिए हमने बनाई है, अगर यहाँ पे माना जाए दो पोल हैं रोटर पे तो दो पोल स्टेटर पे भी बनाए होंगे, तो यहाँ पे दो पोल रख देंगे। तो एन एस का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे एन एस का मान आ जाएगा one twenty into fifty upon P, number of pole are two, so N S equal to three thousand R P M. तो ये जो फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ है स्टेटर पे, ये रोटेट करेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तीन हज़ार आर पी एम से क्लॉकवाइज। अभी नॉर्थ यहाँ है, साउथ यहाँ है, फिर नॉर्थ यहाँ आ जाएगा, साउथ इधर आ जाएगा, फिर नॉर्थ यहाँ आ जाएगा, साउथ इधर आ जाएगा, फिर नॉर्थ यहाँ आ जाएगा, साउथ इधर आ जाएगा। इस तरह से ये रोटेट करेगी लाइन। ये फ्लक्स रोटेट करेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज ये इस दिशा में। अगर हम फेज सीक्वेंस को चेंज कर दें, जैसे अभी फेज सीक्वेंस मान लीजिए आर वाई बी है, अगर इसको हम चेंज कर दें तो ये जो घूमने का क्रम है ये फील्ड घूमेगा फिर इस दिशा में।
उल्टा दिशा में घूमेगा। अगर हम फेज सीक्वेंस चेंज करते हैं सप्लाई का तो मोटर भी उल्टा घूमेगा, इसके बारे में बात करेंगे बाद में। ये है, अगर पोलों की संख्या हम चार रखते जैसे कि इस मोटर में है, देखिए यहाँ चार पोल हैं, नॉर्थ है, साउथ है, फिर उधर नॉर्थ होगा, फिर इधर साउथ होगा, तो यहाँ SYNCHRONOUS स्पीड यहाँ कितनी होगी, यहाँ SYNCHRONOUS स्पीड होगी one twenty into fifty upon four, तो यहाँ हो जाएगी एन एस का मान कितना, फिफ्टीन हंड्रेड आर पी एम। तो ये फील्ड यहाँ घूमेगा, यहाँ पे भी फील्ड बनेंगे, यहाँ चार फील्ड बनेंगे, चार पोल बनेंगे स्टेटर पे, क्योंकि रोटर पे चार पोल हैं, तो नॉर्थ साउथ, इधर नॉर्थ फिर उधर साउथ, इस तरह से चार पोल होंगे। ये किस स्पीड से घूमेंगे, ये घूमेंगे पंद्रह सौ आर पी एम से। इसी को बोलते हैं SYNCHRONOUS स्पीड। इसी स्पीड से three phase rotating magnetic field जो है, इस मैग्नीट्यूड का फील्ड रोटेट करता है, और इसी स्पीड से ये, अ, फील्ड रोटेट करता है तो म-, जो रोटर होगा, अभी आगे डिस्कस करेंगे, इसी स्पीड से वो भी घूमता है, इसीलिए इसको SYNCHRONOUS MOTOR बोलते हैं, because this motor runs at synchronous speed, this motor can not run at any other speed other than synchronous speed. तो अगर दो पोल का ये मोटर है तो केवल तीन हज़ार आर पी एम पे ही चलेगा, इससे न ज़्यादा न कम, अगर सप्लाई की फ्रिक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है। ये अगर मोटर है चार पोल का तो ये पंद्रह सौ आर पी एम पे ही चलेगा, न ज़्यादा न कम। अगर छः पोल का होगा तो SYNCHRONOUS स्पीड कुछ आएगा। तो अगर सप्लाई की फ्रिक्वेंसी कांस्टेंट रखी जाए तो ये मोटर की जो SYNCHRONOUS स्पीड होती है ये कांस्टेंट होती है और मोटर उसी स्पीड पे चलती है, इसीलिए इस मोटर को कहते हैं SYNCHRONOUS MOTOR, because this motor runs at synchronous speed. तो ये मोटर अगर चार पोल की है, फ्रिक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है, तो ये मोटर किस स्पीड पे चलेगी, ये मोटर चलेगी पंद्रह सौ आर पी एम पे, न ज़्यादा न कम। तो ये अभी हम बात कर रहे थे कि रिजल्टेंट फील्ड जो बना, रिजल्टेंट फ्लक्स बना स्टेटर वाइंडिंग पे, स्टेटर के ऊपर, वो उसका मान कितना है, three upon two phi M, या इसको कह सकते हैं वन पॉइंट फाइव फाइव एम। ये किस स्पीड से घूमता है, ये SYNCHRONOUS स्पीड से घूमता है, one twenty into F upon P, इस स्पीड से ये घूमता है ये फील्ड। तो ये अभी भूल जाइए रोटर को, क्योंकि अभी रोटर पे जो हम बात करेंगे अभी वो बाद में बात करेंगे। देखिए स्टेटर पे क्या हो रहा है। अगर हमने दो पोल के लिए वाइंडिंग यहाँ की है स्टेटर पे, नॉर्थ है नीचे साउथ है ये, तो ये पोल जो है नॉर्थ साउथ से, नॉर्थ, नॉर्थ अगर ऊपर है तो लाइन वहाँ से नीचे की तरफ साउथ की तरफ ऐसे आएँगी इस तरह से। इसका मान कितना होगा, इतना होगा, इस फील्ड का मान होगा one point five five M. Phi M क्या है हमने बताया, किसी एक फ्लक्स द्वारा, किसी एक फेज द्वारा उत्पन्न फ्लक्स का महत्तम मान है। तो देखिए यहाँ पे दोनों, दोनों डायग्राम में देख लीजिए। अगर नॉर्थ पोल जैसे इस डायग्राम में दिखाया गया है, इस डायग्राम में नॉर्थ पोल यहाँ है स्टेटर का, साउथ यहाँ है, तो लाइन देखिए नॉर्थ से साउथ जा रही है ऐसे।
ये लाइन जा रही हैं तो आधी लाइनें अपना मार्ग इधर से पूरा करेंगी और आधी लाइनें अपना मार्ग इधर से पूरा करेंगी। ये पोजीशन नंबर वन है, मान लीजिए इंस्टेंट नंबर एक, अभी यहाँ लाइनें हैं। हम अभी बता चुके हैं ये लाइनें SYNCHRONOUS स्पीड से घूमती हैं। ये लाइनें घूमेंगी इस दिशा में SYNCHRONOUS स्पीड से 120 एफ अपान पी से। अगर पोलों की संख्या दो है तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिए SYNCHRONOUS स्पीड का मान कितना होगा, 120 ट्वेंटी इंटू फिफ्टी अपान टू, इसका मान कितना आ जाएगा तीन हज़ार आर पी एम। इस स्पीड से ये लाइनें घूमेंगी जो रिजल्टेंट फील्ड घूमेगा। यहाँ देखिए स्टेटर पे नॉर्थ यहाँ है, साउथ यहाँ है, तो लाइनें किधर जाएंगी, नॉर्थ से साउथ, ऐसे ऐसे। आधी लाइनें इधर से अपना मार्ग पूरा कर लेंगी, इधर से आधी लाइनें इस इधर से अपना मार्ग पूरा कर लेंगी स्टेटर से। और ये लाइनें देखिए पोजीशन नंबर एक पे, अभी देखिए अभी पोजीशन नंबर एक पे हैं, ये लाइनें घूम रही हैं इस दिशा में SYNCHRONOUS स्पीड से। किस स्पीड से, तीन हज़ार आर पी एम से, तीन हज़ार आर पी एम से घूम रही है। इंस्टेंट नंबर एक। अभी इंस्टेंट नंबर दो देखिए, वो नॉर्थ पोल जो पहले यहाँ था, ये नॉर्थ पोल आ गया यहाँ, साउथ पोल जो पहले यहाँ था एस वन एन वन, अब ये N two S two, position number two, ये घूम गया यहाँ आ गया, क्योंकि ये तीन हज़ार आर पी एम से घूम रहा है। फील्ड रिजल्टेंट फील्ड है, उसका मान कितना है three upon two five M. इस, इस मैग्नीट्यूड का फ्लक्स इस स्पीड से घूम रहा है। तो पहले एन वन यहाँ था, एस वन यहाँ था, फील्ड लाइन यहाँ से जा रही थी ऐसे। अब ये देखिए घूम गया, यहाँ एन टू आ गया और सेकंड पोजीशन में अभी इस समय एन टू इधर आ जाएगा एस टू। लाइनें जो यहाँ थी पहले, अब वो लाइनें यहाँ से यहाँ आएंगे ऐसे। This is instant number two अभी यहाँ। और देखिए इंस्टेंट नंबर थ्री, वही नॉर्थ पोल जो पहले यहाँ था एन वन, फिर यहाँ आया था एन टू, अब वही आ गया यहाँ एन थ्री। साउथ पोल पहले कहाँ था, एस वन था यहाँ, तो फिर यहाँ आ गया एस टू, अब यहाँ आ गया एस थ्री। ये घूम रहा है फील्ड इस दिशा में, हमने बताया इसका मान कितना है three upon two five M, इसका मैग्नीट्यूड है ये three upon two five M, this is the magnitude of this flux, phi equal to this and speed is दो पोल का है तो SYNCHRONOUS स्पीड कितना होगा तीन हज़ार आर पी एम। तीन हज़ार आर पी एम से घूम रहा है दिशा में, तो इसकी पोजीशन देखिए अलग अलग समय पे, पहले यहाँ था, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, साउथ देखिए पहले यहाँ था, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, अब ऐसे घूमता रहेगा। तो देखिए पहले यहाँ था एन वन, फिर एन टू, फिर एन थ्री, ऐसे ही पहले एस वन यहाँ था, फिर एस टू, इस तरह से ये पोल देखिए, पोल पोल की पोजीशन देखिए, नॉर्थ से साउथ लाइनें आ रही हैं, उसकी पोजीशन चेंज हो रही है। ये रोटेट कर रहा है SYNCHRONOUS स्पीड से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। पहले यहाँ से नॉर्थ लाइन, नॉर्थ पोल की लाइनें निकल रही थी, फिर यहाँ से निकल रही थी, अभी यहाँ से निकल रही। तो ये पोजीशन अपनी शिफ्ट कर रहा है, रोटेट कर रहा है दिशा में। देखिए तीन पोजीशन में हमने दिखाया, लेकिन ये तीन पोजीशन पे जाके रुक नहीं जाएगा। It is a continuous process. इस दिशा में ऐसे इसकी पोजीशन शिफ्ट होती रहेगी, इस दिशा में ये घूमता रहेगा। अगर हम फेज सीक्वेंस को उल्टा कर दें, मान लीजिए पहले फेज सीक्वेंस मान लीजिए था आर वाई बी, अगर हम उल्टा कर दें आर, आर बी वाई कर दें, तो यही जो नॉर्थ पोल है ये फिर घूमेगा इस दिशा में। तो मोटर भी इस दिशा में घूमेगा। अभी मोटर की इधर को घूमेगा, अभी उधर को घूमेगा मोटर, इधर को ये फील्ड घूम रहा है। तो अभी हम बात कर रहे थे स्टेटर पे क्या हो रहा है, थ्री फेज सप्लाई देने से स्टेटर पे ये होता है। अब देखिए यहाँ पे केवल स्टेटर नहीं है, रोटर भी है। उसके अंदर क्या है, उसके अंदर ये भाग है, ये। तो स्टेटर पे देने से तो ये हो रहा है, रोटर पे देने से क्या हो रहा है, रोटर पे देने से यहाँ पोल पैदा हो जाएंगे, नॉर्थ साउथ, नॉर्थ साउथ, और ये पोल फिक्स रहेंगे, ये घूमेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि ये पोल सप्लाई दे रहे हैं हम, यहाँ सप्लाई दे रहे हैं डीसी, डीसी से ये पोल क्रिएट हो रहे हैं, इसलिए ये पोल जो है इनका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहेगा जब तक कि हम करंट चेंज नहीं करेंगे। और फिलहाल अभी ये घूम नहीं रहे हैं, अभी ये स्थिर हैं। तो अभी क्या घूम रहा है, अभी स्टेटर पे घूम रहा है रिजल्टेंट मैग्नेटिक फ्लक्स। यहाँ था, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, इस तरह से नॉर्थ पोल जा रहा है, तो साउथ पोल भी जो है 180 डिग्री के अंतर पे है, तो वो भी जाएगा। तो यहाँ देखिए चार पोल का रहेगा तो ऐसा नहीं होगा, 180 डिग्री का नहीं रहेगा, अलग कोण पे रहेंगे फिर। तो ये देखिए क्या हो रहा है, स्टेटर पे फील्ड रोटेट कर रहा है, रो-, रोटर पे देखिए अभी पोल जो पैदा हुए हैं वो स्थिर हैं। तो क्या होगा दोनों के परिणामी से, स्टेटर पे जो फील्ड रोटेट कर रहा है और इसका इसका आपस में दोनों पे क्या प्रभाव पड़ेगा और कैसे ये मोटर चलेगी, how this motor rotates, तो इसके बारे में अब डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर केवल स्टेटर पे होता तो क्या होता, फील्ड रोटेट कर रहा है, केवल रोटर पे होता तो क्या होता, ऐसा होता। दोनों हैं तो क्या होगा, दोनों के रिजल्टेंट से ये मोटर कैसे घूमेगी, कैसे टार्क लगेगा, इसके बारे में अब बात करने जा रहे हैं। देखिए this motor is not self starting, इसको बोलते हैं कि SYNCHRONOUS MOTOR जो होता है it is not self starting. इसका मतलब क्या है कि ये मोटर अपने से स्टार्ट नहीं होती है, इस मोटर को स्टार्ट करने के लिए कुछ व्यवस्था करनी पड़ती है, we have to make some provision. Three phase induction motor, इसके बारे में आप डिस्कस किए थे, हमने वीडियो बनाया है, उसको आप देख लीजिए। थ्री फेस इंडक्शन मोटर जो है वो सेल्फ स्टार्टिंग होती हैं। सेल्फ स्टार्टिंग का मतलब है कि थ्री फेज सप्लाई जैसे ही आप ऑन करेंगे थ्री फेस एसी स्टेटर पे आपको कुछ ना करना पड़ेगा मोटर के अंदर और वो मोटर अपने से स्टार्ट हो जाए, चलने लगे, तो उसको बोलते हैं सेल्फ स्टार्टिंग। तो थ्री फेस इंडक्शन मोटर होता है self starting, but synchronous motor जो है वो सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होता है। Synchronous motor is not self starting, इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो synchronous motor self starting क्यों नहीं होता है, इसको हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। Why why not self starting, इसके बारे में डिस्कस कर, कर रहे हैं। देखिए, हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, क्या डिस्कस किया कि स्टेटर पे जो पोल हैं वो रोटेट कर रहे हैं। एन वन मान लीजिए इसका पोल जो है एस वन, रोटर पे पोल है एन टू और उसका साउथ पोल है एस टू। ये तो यहाँ पे ये तो स्थिर है, अभी मोटर चल नहीं रहा है तो ये स्थिर है, रोटर पे है ये, ये अभी स्थिर है, एन एन एस एन एस इस तरह से। लेकिन स्टेटर पे जो पोल है नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ, वो रोटेट कर रहे हैं इस दिशा में। तो रोटेट कर रहे हैं तो क्या होगा, देखिए मोटर सेल्फ स्टार्टिंग क्यों नहीं है, देखिए इसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, why this motor is not self starting. तो देखिए ये रोटेट करते करते मान लीजिए ये तो स्थिर है अभी, एन टू क्या है जो रोटर पे पोल है, एस टू क्या है रोटर पे जो पोल है साउथ पोल, इनके बारे में आप जानते हैं। इसको किसने प्रोड्यूस किया, डीसी सप्लाई जो पैदा किए हैं उसने। स्टेटर पे जो पोल है एन वन और एस वन, ये रोटेट कर रहा है इस दिशा में, एरो देखिए बना है, इस दिशा में पोल रोटेट कर रहा है, फील्ड लाइंस रोटेट कर रही हैं, रिजल्टेंट फील्ड रोटेट कर रहा है, इसके बारे में अभी बात कर चुके हैं। मान लीजिए रोटेट कर रहा है इस दिशा में, किस स्पीड से रोटेट कर रहा है, synchronous स्पीड से, एन एस से, तीन हज़ार आर पी एम अगर दो पोल का है तो किस स्पीड से घूम रहा होगा, तीन हज़ार आर पी एम से। मान लीजिए घूमते घूमते किसी समय ये यहाँ पे है, साउथ पोल यहाँ पे है एस वन, और रोटर का नॉर्थ पोल यहाँ है एन टू, साउथ पोल यहाँ है एस टू। अब देखिए इस समय, इस समय इस पोजीशन पे देखिए, इस, इस, इस समय इस इंस्टेंट पे, हालांकि ये इंस्टेंट स्थायी नहीं है, चेंज होती रहेगी क्योंकि ये एन वन यहाँ जाएगा फिर आगे जाएगा, एस वन भी इधर जाएगा। किसी समय मान लीजिए यहाँ है, तो इस समय देखिए इन दोनों के विपरीत पोल बगल बगल में है, तो स्टेटर का जो नॉर्थ पोल होगा रोटर के नॉर्थ पोल को क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। स्टेटर का नॉर्थ पोल रोटर के नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करेगा। क्यों? क्योंकि like pole repel each other, समान पोल हैं, समान पोल क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो रोटर को धक्का लगाएगा, ये स्टेटर का जो पोल है रोटर को धक्का किधर को लगाएगा, इधर को, इस दिशा में। सिमिलरली इधर नीचे वाला देखिए एस वन एस टू, विपरीत पोल हैं बगल बगल, तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, दे रिपेल ईच अदर, प्रतिकर्षित करेंगे तो इसमें से एक तो है जो घूम सकता है, ये है घूम सकता है क्योंकि रोटर पे है, तो इस पे इस पे टार्क लगेगा इधर को, इस पे फोर्स लगेगा इधर को, प्रतिकर्षण करेगा तो दूर दूर के लिए बल लगाएगा, दूर जाने के लिए, तो ये इस भाग पे बल लगेगा इधर की तरफ, और इस भाग पे बल लगेगा इधर की तरफ, क्योंकि ये जो नॉर्थ पोल है इस नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करेगा दूर जाने के लिए। ये नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करेगा दूर जाने के लिए। ये साउथ पोल स्टेटर का, ये रोटर के साउथ पोल को प्रतिकर्षित करेगा दूर जाने के लिए। ये धुरा है, शाफ्ट है, इसके सापेक्ष में ये घूम सकता है, तो इस पर एक टार्क डेवलप होगा, बलाघूर्ण पैदा होगा। किस दिशा में? जिस दिशा में ये एरो लगा है, ये भाग इधर, ये भाग इधर, तो ये इस दिशा में घूमने के लिए एक बलाघूर्ण कार्य कर रहा है। कैसे कार्य कर रहा है बलाघूर्ण? देखिए, ये जो है भाग, एक भाग इधर को, तो दूसरा भाग जो है इधर को, तीसरा ये जो भाग है इस पे इधर को, इस तरह से सभी पे लग रहा है फोर्स, तो उसकी वजह से बलाघूर्ण कार्य कर रहा है, जिसकी वजह से ये घूमने का प्रयास करेगा। घूमने का प्रयास करेगा, tend, tend, tending to rotate this in this direction. But हमने बताया कि ये 3000 आरपीएम से फील्ड घूम रहा है, इसलिए क्या होगा, अगर सप्लाई की फ्रिक्वेंसी अगर 50 हर्ट्स है तो क्या होगा, हाफ साइकिल बाद सप्लाई की फ्रिक्वेंसी अगर 50 हर्ट्स है तो ये जो वोल्टेज दिए होंगे वो इस तरह से चेंज होगा। तो आफ्टर एवरी हाफ साइकिल ये पोल क्या होगा, अपनी पोजीशन को चेंज करेगा, पोल अपनी पोजीशन को चेंज करेंगे आफ्टर एवरी हाफ साइकिल। तो एक बटे सौ सेकंड बाद, after one upon hundred second, ये जो एन वन है ये घूम करके यहाँ आ जाएगा, क्योंकि ये तीन हज़ार आर पी एम से घूम रहा है तो ये इतना स्पीड से, तो एन वन यहाँ आ जाएगा और एस वन जो है, एस वन पोल यहाँ आ जाएगा। तो देखिए, देखिए ये डायग्राम देखिए, अभी एक बटे सौ सेकंड पहले क्या हो रहा था, एक बटे सौ सेकंड पहले ये हो रहा था, रोटर पे टार्क डेवलप हो रहा था इस दिशा में। एक बटे सौ सेकंड बाद देखिए एन वन जो ऊपर था ए पोजीशन पे, वो एन वन आ गया बी पोजीशन पे, यहाँ आ गया। और एस वन जो था बी पोजीशन पे पहले एक बटे सौ सेकंड पहले, वो घूम करके आ गया यहाँ पे ए पोजीशन पे। कितने समय में आ गया? After one upon hundred second, इतना कम समय में। तो अभी एक बटे सौ सेकंड पहले टार्क इधर को लग रहा था, एक बटे सौ सेकंड बाद देखिए ये एस वन जो है ये, ये सी एन टू को अभी चूंकि रोटेट नहीं कर रहा है, अभी रोटेट करने का इसने जैसे ही टार्क डेवलप हुआ उसके एक एक बटे सौ सेकंड बाद ही देखिए ये उल्टा हो गया। ये एस वन यहाँ आ गया, एन टू यहाँ आ गया, तो क्या हो जाएगा, स्टेटर का साउथ पोल रोटर के नॉर्थ पोल को अपनी तरफ आकर्षित करेगा। ये स्टेटर का नॉर्थ पोल रोटर के साउथ पोल को क्या करेगा, अपनी तरफ आकर्षित करेगा। तो रोटर पे इस बार टार्क इधर को लगेगा, रोटर पे टार्क लगेगा इस बार इस दिशा में क्लॉकवाइज। एक बटे सौ सेकंड पहले टार्क लग रहा था किधर को, एंटी क्लॉकवाइज। तो इतना जल्दी से टार्क चेंज हो गया, उसकी दिशा चेंज हो गई। एक बटे सौ सेकंड पहले लग रहा था क्लॉकवाइज, एक बटे सौ सेकंड पहले लग रहा था एंटी क्लॉकवाइज, एक बटे सौ सेकंड बाद लग रहा है क्लॉकवाइज टार्क।
तो ये इधर जो पहले घूमने का प्रयास करता उसके पहले ही ये टार्क की दिशा चेंज हो गई इतना जल्दी एक बटे सौ सेकंड में। फिर अगले एक बटे सौ सेकंड में क्या होगा, फिर ये वापस यही हो जाएगी पोजीशन फिर से ये, फिर अगले एक बटे सौ सेकंड बाद फिर ये पोजीशन टू हो जाएगी। तो ये पोजीशन जो है टार्क की दिशा देखिए, after every one upon hundred second the direction of torque is getting reversed. हर एक बटे सौ सेकंड बाद टार्क जो रोटर पे लगेगा उसकी दिशा चेंज हो रही है, इसलिए ड्यू टू इनर्शिया ये जो है इस रोटर पे जो टार्क लग रहा है एक बटे सौ सेकंड पहले ये दिशा में लग रहा था सभी पे, ये दिशा में एंटी क्लॉकवाइज, और एक बटे सौ सेकंड बाद इस पे टार्क इधर को लग रहा है, इस पे टार्क लग रहा है क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज ये बार बार चेंज होता रहेगा इतने कम समय में, तो ये rotor due to inertia, due to inertia, inertia की वजह से ये घूम नहीं पाएगा। इससे पहले कि ये घूमने का इधर को वो होता, इसका कुछ वो होता, स्टार्टिंग होती, उसके पहले ही टार्क उल्टा हो रहा है। तो इतनी जल्दी जल्दी टार्क की डायरेक्शन चेंज होने की वजह से ये क्या होगा, ये रोटेट नहीं करेगा, ना इधर और ना ही इधर। क्यों? क्योंकि टार्क की दिशा बार बार चेंज हो रही है। So this motor is not self starting because the direction of torque is getting reversed after every, uh, one upon hundred second. तो बार बार बहुत कम समय में, uh, टार्क की दिशा या बलाघूर्ण की दिशा चेंज हो रही है मोटर में, इस वजह से synchronous motor क्या होता है कि सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होता है, अपने से स्टार्ट नहीं होता है, इसीलिए इस मोटर को बोलते हैं this motor is not self starting. अब कैसे फिर स्टार्ट करेंगे इस मोटर को? स्टार्ट करने का तरीका फिर क्या है, देखिए स्टेटर पोल ये है, रोटर का साउथ पोल ये है। स्टेटर का साउथ पोल यहाँ है, रोटर का नॉर्थ पोल यहाँ है। तो कैसे इस मोटर को स्टार्ट करेंगे? तो स्टार्ट करने का तरीका ये है कि अगर, अगर हम किसी माध्यम से जिस स्पीड से रोटर का स्टेटर का फील्ड रोटेट कर रहा है, synchronous स्पीड से रोटेट कर रहा है, मान लीजिए यहाँ एन है, यहाँ पे, यहाँ पे मान लीजिए नॉर्थ पोल है, यहाँ साउथ है, फिर नॉर्थ होगा, फिर साउथ होगा, ऐसे। तो रोटर पे क्या पोल होगा, यहाँ पे साउथ होगा, यहाँ नॉर्थ होगा, फिर यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, नॉर्थ होगा। अगर जिस स्पीड से ये घूम रहा है, ये स्टेटर का पोल घूम रहा है या स्टेटर का फील्ड घूम रहा है, किसी माध्यम से हम रोटर को भी उतने ही स्पीड पे घुमाना शुरू कर दें, जिस स्पीड से ये घूम रहा है उसी स्पीड से इसको वो घुमाएँ, जिस स्पीड से ये घूम रहा है उसी स्पीड से इसको भी घुमाएँ, जिस स्पीड से ये घूम रहा है उसी स्पीड से इसको भी घुमाएँ। तो क्या होगा कि स्टेटर का नॉर्थ पोल और रोटर के साउथ पोल जो है या विपरीत पोल जो है, ये देखिए विपरीत पोल बगल बगल में रहेंगे तो क्या होगा, इनमें बहुत बहुत ज़ोरदार आकर्षण होगा। तो ये क्या होगा कि रोटर का जो पोल है वो स्टेटर के पोल के साथ में लॉक हो जाएगा, क्योंकि दोनों पोल बहुत तगड़े हैं, स्ट्रांग हैं और विपरीत पोल हैं। तो विपरीत पोल हैं तो क्या क्या होगा फिर, इसको अगर वहाँ तक पहुँचा दिया जाए और इसको इस, इस स्पीड तक और इसके साथ में वो कर दिया जाए, लॉकिंग कर दी जाए, तो क्या होगा कि ये नॉर्थ पोल जब आगे जाएगा तो इस साउथ पोल को साथ में लेके जाएगा, ये साउथ पोल आगे जाएगा तो इस नॉर्थ को लेके जाएगा, ये साउथ पोल आगे जाएगा तो इस नॉर्थ को लेके जाएगा, क्योंकि लॉक हो जाएँगे आपस में। ये पोल लॉक हो जाएँगे तो क्या होगा कि स्टेटर का पोल जो रोटेट कर रहा है वो रोटर के पोल को छोड़ेगा नहीं, इसको कहते हैं मैग्नेटिक लॉकिंग। तो यही करते हैं synchronous motor में, किसी तरीके से क्या करते हैं कि रोटर को उसी स्पीड पे चलाते हैं जिस स्पीड से ये फील्ड घूम रहा है स्टेटर का, तो ये क्या हो जाएगा, इसके साथ लॉक हो जाएगा। जिस स्पीड से ये घूम रहा है उसी स्पीड से ये भी घूमेगा, तो क्या होगा, ये वाला पोल इसके साथ में लॉक हो जाएगा। तो स्टेटर का पोल आगे जाएगा तो इसको छोड़ेगा नहीं, इसको लेके जाएगा। स्टेटर का नॉर्थ पोल आगे जाएगा तो इसको छोड़ेगा नहीं, लेके जाएगा। तो जिस स्पीड से ये घूमेगा, इस स्पीड से किस स्पीड से ये घूम रहा है, 120 एफ अपान पी। दो पोल का है तो ये किस स्पीड से घूम रहा है, 120 ट्वेंटी इंटू फिफ्टी अपान पी का मान दो कर दीजिए। तीन हज़ार आर पी एम से अगर ये घूमेगा स्टेटर का फील्ड पोल, तो वो इस रोटर को भी अपने साथ में उसी स्पीड से घुमाएगा। इसलिए जिस स्पीड से ये घूमेगा स्टेटर फील्ड, उसी स्पीड से रोटर भी। तो देखिए यहाँ नॉर्थ पोल आया, यहाँ साउथ आया, यहाँ नॉर्थ, यहाँ, यहाँ नॉर्थ पोल है रोटर का, यहाँ साउथ पोल है। तो जितने समय में ये नॉर्थ पोल घूम करके यहाँ आएगा, नॉर्थ पोल घूम करके यहाँ आएगा, उतने समय में ही ये, ये साउथ पोल भी घूम करके यहाँ आ जाएगा, क्योंकि दोनों की स्पीड सेम है। ये साउथ पोल जो है घूम करके कहाँ आया, यहाँ देखिए साउथ पोल घूम के यहाँ आ गया, तो रोटर का भी नॉर्थ पोल जो है साथ में घूम के वहाँ आ गया। तो जिस स्पीड से ये घूम रहा है स्टेटर का पोल, उसी स्पीड से अगर रोटर का पोल भी घूमेगा तो विपरीत पोल हमेशा एक सीधे में बने रहेंगे और आपस में लॉक्ड रहेंगे। जैसे जितने समय में ये नॉर्थ पोल यहाँ से यहाँ आएगा और ये साउथ यहाँ जाएगा, जैसे ये position number one, position number two, उतने ही समय में ये साउथ पोल जो है, जित, जितने समय में ये नॉर्थ पोल यहाँ से घूम के यहाँ आया, साउथ यहाँ गया, यहाँ आ गया ना, साउथ यहाँ आ गया, नॉर्थ यहाँ आ गया, उतने ही समय में देखिए रोटर का भी पोल चेंज हो गया। रोटर का जो साउथ पोल है यहाँ आ गया और नॉर्थ पोल यहाँ आ गया उतने ही समय में, ये पोजीशन नंबर टू में। तो अब ये क्या हो रहा है कि विपरीत पोल जो हैं साथ साथ जा रहे हैं, ये आपस में लॉक हो जाएँगे।
ये लॉक हो जाएँगे पोल, पोल आपस में लॉक हो जाएँगे विपरीत पोल। तो जिस स्पीड से स्टेटर का पोल घूम रहा है, फील्ड घूम रहा है, उसी स्पीड से ये रोटर के पोल को अपने साथ लेके जाएगा। देखिए अब ये लॉक हो गया अगर, तो ये क्या करेगा, ये साउथ जब यहाँ जाएगा, जैसे देखिए यहाँ गया, तो इस नॉर्थ को साथ में लेके जाएगा, लेके गया। ये नॉर्थ जब यहाँ आएगा, यहाँ आ गया, तो ये इस, इस साउथ को यहाँ लेके आएगा अपने साथ। तो इसको बोलते हैं मैग्नेटिक लॉकिंग। तो ये लॉक हो गए दोनों पोल स्टेटर के और रोटर के आपस में लॉक हो गए। तो लॉक होने से क्या होगा कि जिस स्पीड से घूम रहा है फील्ड, फील्ड किस स्पीड से घूम रहा है, SYNCHRONOUS स्पीड से, तो इसी स्पीड से रोटर भी घूमेगा। रोटर की स्पीड कितनी होगी, तीन हज़ार आर पी एम। इसलिए ये मोटर किस स्पीड पे चलती है, SYNCHRONOUS स्पीड पे। क्यों? क्योंकि फील्ड जिस स्पीड से घूमेगा रोटर को उसी स्पीड से घुमाएगा, फील्ड जिस स्पीड से घूमेगा रोटर को उसी स्पीड से घुमाएगा। तो या तो लॉकिंग होगी या लॉकिंग नहीं होगी। अगर लॉकिंग होगी तो साथ-साथ घूमेंगे, लॉकिंग नहीं होगी तो फिर वो क्या करेगा, छोड़ देगा। So this motor runs in synchronism with the rotating field. Synchronous speed, synchronous motor क्यों बोलते हैं? क्योंकि SYNCHRONOUS स्पीड पे ही ये मोटर चलती है, SYNCHRONOUS स्पीड पे ही ये मोटर चलती है, ना ज़्यादा ना कम। क्यों? क्योंकि ये मोटर जो है, आ, रोटर जो होता है, रोटर वो रोटेटिंग फील्ड के साथ सिंक्रोनिज्म में होता है। सिंक्रोनिज्म में, सिंक्रोनिज्म का मतलब है कि ये उसी स्पीड से घूमता है जिस स्पीड से रोटर का, स्टेटर का फील्ड रोटेट करता है, उसके साथ इसकी मैग्नेटिक लॉकिंग होती है। So this, uh, rotor is in synchronous, is in synchronism with the stator field, that is why this motor is called synchronous motor. और ये मोटर SYNCHRONOUS स्पीड पे ही चलती है। लोड बढ़ाएँ लोड घटाएँ, ये इस स्पीड से ना कम होगी ना ज़्यादा होगी, क्योंकि लॉकिंग हुई है। लॉकिंग हुई है, स्टेटर का फील्ड कभी इसको छोड़ेगा नहीं, छोड़ेगा अगर तो ये मोटर रुक जाएगी। लोड बढ़ाते जाएँगे बढ़ाते जाएँगे बढ़ाते जाएँगे तो एक समय आएगा कि ये छोड़ देगा, छोड़ देगा तो ये स्टॉप हो जाएगी मोटर, फील्ड निकल जाएगा आगे, ये रुक जाएगी फिर, तो ये मोटर या तो चलेगी नहीं, और चलेगी तो किस स्पीड पे, SYNCHRONOUS स्पीड पे। इसीलिए इस मोटर को कहते हैं SYNCHRONOUS motor. तो ये वर्किंग समझा रहे थे SYNCHRONOUS motor की। अगर ये दो पोल का है मान लीजिए, तो स्टेटर का अगर ये पोल है, अ, साउथ पोल ऑफ स्टेटर है, तो यहाँ पे क्या होगा, नॉर्थ पोल ऑफ रोटर, इनकी लॉकिंग इस तरह होती है। यहाँ पे स-, नॉर्थ पोल ऑफ स्टेटर है तो यहाँ पे क्या होगा, साउथ पोल ऑफ रोटर, ये लॉकिंग होती है। ये जितना स्पीड से आगे जाएगा उतना इसको ले जाएगा, ये जितना, ये जितना आगे जाएगा स्टेटर का फील्ड उतना इसको ले जाएगा। सो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर नॉर्थ है तो स्टेटर का फील्ड यहाँ पे क्या होगा, साउथ।
यहाँ पे साउथ पोल ऑफ रोटर है तो यहाँ पे नॉर्थ पोल ऑफ स्टेटर, ये लॉक हो जाएगा आपस में, ये लॉक हो जाएगा आपस में। जिस स्पीड से फील्ड घूमेगा, फील्ड तो हमेशा SYNCHRONOUS स्पीड से ही घूमता है, उसी स्पीड से रोटर को भी घुमाएगा, इसीलिए इस मोटर को कहते हैं SYNCHRONOUS MOTOR। तो इस तरह से अब इस मोटर को फिर स्टार्ट कैसे करेंगे, how to make this motor self, self start, इसको स्टार्ट कैसे करते हैं फिर। तो स्टार्ट करने की दो विधियां हैं। पहली विधि है with the help of prime mover. Prime mover की मदद से स्टार्ट करते हैं। प्राइम मूवर क्या होता है, देखिए प्रारंभ में इस मोटर में क्या करते हैं, ये मोटर है SYNCHRONOUS MOTOR, कौन सी है, ये है, ये है SYNCHRONOUS MOTOR जिसको स्टार्ट करना है। और तो क्या करते हैं, इसको प्राइम मूवर की मदद से स्टार्ट कैसे करते हैं, तो ये देखिए प्राइम मूवर है, ये पोनी मोटर बोलते हैं, generally DC shunt motor use कर सकते हैं इसके लिए। क्या यूज कर सकते हैं, डीसी शंट मोटर। क्यों यूज कर, कर सकते हैं डीसी शंट मोटर, क्योंकि डीसी शंट मोटर में हम स्पीड कंट्रोल बहुत अच्छा कर सकते हैं। स्पीड कंट्रोल बेस स्पीड से ऊपर भी ले जा सकते हैं, बेस स्पीड से नीचे भी ले जा सकते हैं। तो ये है पोनी मोटर, ये है स्टार्टिंग मोटर है जिसकी मदद से हम SYNCHRONOUS MOTOR को स्टार्ट करते हैं। तो कैसे स्टार्ट करते हैं, देखिए ये पोनी मोटर है, ये सेल्फ स्टार्टिंग मोटर है, इसको स्टार्ट करने के लिए किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये सेल्फ स्टार्टिंग नहीं है, इसको ज़रूरत, इसको स्टार्ट करना है, SYNCHRONOUS MOTOR है, इसको स्टार्ट करने के लिए ज़रूरत है प्राइम मूवर की, या इसको घुमाना पड़ता है। अभी हम डिस्कस कर चुके हैं कि SYNCHRONOUS स्पीड तक ले जाना पड़ता है, तभी ये मोटर जो है लॉकिंग होती है, मैग्नेटिक लॉकिंग। तो क्या करते हैं कि प्रारंभ में इसमें थ्री फेस एसी सप्लाई तो दे देते हैं, थ्री फेस एसी दे देते हैं, लेकिन जो फील्ड है हमने बताया था फील्ड वाइंडिंग पे, उस पर अभी डीसी सप्लाई नहीं देंगे। देखिए क्या करते हैं, प्रारंभ में three phase AC supply stator पे दे देते हैं, यहाँ पे, कहाँ पे, यहाँ पे, बट ये सप्लाई अभी नहीं देते हैं शुरुआत में। ये ऑफ है, ये ऑन है, ये ऑन कर दिया। देखिए यहाँ पे एक्चुअल मोटर में देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या किया है, फील्ड वाइंडिंग की जो सप्लाई है उसको अभी ऑफ रखा है। फील्ड वाइंडिंग ये है ना, ये यहाँ पे फील्ड वाइंडिंग की गई है, ये इसकी सप्लाई अभी ऑफ है। स्टेटर पे जो सप्लाई होगी three phase, three phase supply stator पे है, वो ऑन कर दिया। ठीक, ये किया। उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले तो क्या करेंगे, इस, इस मोटर का जो शाफ्ट है धुरा, इसके साथ में कपल कर देंगे मैकेनिकली। क्यों? क्योंकि ये मोटर जो है जब स्टार्ट करेंगे, पोनी मोटर या प्राइम मूवर है ये, this is prime mover, this is prime mover. तो इसको स्टार्ट करेंगे तो उसके पहले, स्टार्ट करने के पहले इसका धुरा जो है शाफ्ट इसके साथ में मैकेनिकली जोड़ देंगे। क्यों जोड़ देंगे? क्योंकि ये जब स्टार्ट होगी तो इसको भी घुमाएगी, इस वजह से इसको जोड़ देंगे। तो क्या करते हैं, स्टेप स्टेप देखिए, सबसे पहला procedure number one, step number one, step number one में दोनों का धुरा जोड़ देंगे, शाफ्ट कपलिंग कर दिया। स्टेप नंबर टू, इसको स्टार्ट कर दिया, पॉनी मोटर को स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट कर दिया, ये रोटेट करने लगेगा, ये भी रोटेट करने लगेगा क्योंकि इसका शाफ्ट जुड़ा है। ठीक, स्टेप नंबर थ्री, अभी इसका फील्ड सप्लाई ऑन नहीं किया है, इसका फिर क्या करेंगे, इसका फिर इसकी सप्लाई ऑन करेंगे, थ्री फेस एसी ऑन कर दिया, फील्ड ऑफ है अभी, field off, field supply off है अभी, फील्ड पे सप्लाई नहीं दी गई। अब क्या करेंगे, अब इसको ले जाएंगे SYNCHRONOUS स्पीड तक, प्राइम मूवर को कहाँ तक ले जाएंगे, 120 एफ अपान पी, SYNCHRONOUS स्पीड तक। अगर ये चार पोल का मोटर है तो SYNCHRONOUS स्पीड कितनी होगी, 1500। दो पोल का है तो SYNCHRONOUS स्पीड कितनी होगी, 3000। जितने पोल होंगे SYNCHRONOUS MOTOR पे उसके अकॉर्डिंग SYNCHRONOUS स्पीड होगी और वहाँ तक इसको ले जाएंगे। कैसे ले जाएंगे, हमने बताया कि ये प्राइम मूवर है, ये डीसी शंट मोटर है, इसकी स्पीड को हम बढ़ा घटा सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, इसको ले जाएंगे, स्पीड बढ़ाएंगे इसकी, ये सेल्फ स्टार्टिंग है। इसकी स्पीड को नापते रहेंगे, कहाँ तक नापते रहेंगे, जितना SYNCHRONOUS स्पीड है। अगर ये दो, दो पोल का होगा तो SYNCHRONOUS स्पीड कितना होगी, 3000, चार पोल का होगा तो 1500। तो ये मान लीजिए कि ये दो पोल का है SYNCHRONOUS MOTOR, तो क्या करेंगे, 3000 आरपीएम होगी SYNCHRONOUS स्पीड, 3000 आरपीएम। तो इसको ले जाएंगे 3000 आरपीएम तक प्राइम मूवर को, इसकी स्पीड को बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, 3000 आरपीएम तक ले गए। अब देखिए दोनों का क्या हो रहा है, SYNCHRONOUS स्पीड तक ये पहुंच गया, इसका रोटर SYNCHRONOUS स्पीड पे रोटेट कर रहा है 3000 आरपीएम पे, फील्ड रोटेट कर रहा है 3000 आरपीएम पे। क्या करेंगे अब देखिए, अब इसमें क्या करेंगे, अब देखिए क्या पोजीशन बन गई है, अब यही पोजीशन बन गई है, ये फील्ड भी रोटेट कर रहा है 3000 आरपीएम पे और मोटर को भी हम रोटेट कर दिए 3000 आरपीएम तक ले गए। किसकी मदद से, प्राइम मूवर की मदद से। फील्ड स्पीड, फील्ड घूम रहा है 3000 आरपीएम पे, ये इसकी स्पीड क्या है, 3000 आरपीएम। इसकी स्पीड क्या है, ये भी 3000 आरपीएम पे है। क्यों, ये इसको हम प्राइम मूवर से घुमा रहे हैं, ये घूम रहा है फील्ड सप्लाई देने से। अब क्या करेंगे, जैसे ही ये 3000 आरपीएम पे पहुंचेगा हम इसकी पोजीशन लेते रहेंगे, नॉर्थ पोल कहाँ है स्टेटर का। जैसे ही ये पहुंचेगा यहाँ पे, वैसे ही इसकी फील्ड की सप्लाई को क्या करेंगे, ऑन कर देंगे। फील्ड की सप्लाई ऑन करते ही यहाँ पे पोल पैदा हो जाएगा साउथ, और इधर पोल पैदा हो जाएगा नॉर्थ। बट इसी पोजीशन में पहुंचने पर अगर ये यहाँ पे नॉर्थ की जगह, साउथ की जगह यहाँ नॉर्थ आ रहेगा तब ऑन करेंगे तो फिर ये लॉकिंग नहीं होगी और मोटर जर्क के साथ रुक जाएगी क्योंकि ये बहुत तेज़ प्रतिकर्षित करेगा। अभी अभी देखिए साउथ पोल है, यह नॉर्थ है, इसी समय ऑन कर देंगे तो क्या होगा, इस नॉर्थ पोल के साथ में ये साउथ लॉक हो जाएगा और इस साउथ पोल के साथ में ये नॉर्थ लॉक हो जाएगा। ऐसा भी कर सकते हैं या ऐसा भी कर सकते हैं कि स्टेटर का जब यहाँ पे साउथ आए तो उस समय हम ऐसा सप्लाई देंगे कि यहाँ पे नॉर्थ डेवलप हो, तो ये क्या करेगा, इसको लॉक कर लेगा, ये नॉर्थ पोल इसको लॉक कर लेगा। अभी क्या होगा, स्टेटर का साउथ जो है नॉर्थ को छोड़ेगा नहीं, स्टेटर का नॉर्थ साउथ को छोड़ेगा नहीं, लॉक हो गया। आगे आगे जाएंगे साथ साथ, दोनों साथ साथ जाएंगे क्योंकि लॉक हो गए। हमने सप्लाई पहले नहीं दी थी, अब दी। तो अब क्या होगा, अब देखिए अब ये मोटर क्या हो गया, हमने फील्ड भी ऑन कर दिया है, इसका फील्ड भी ऑन कर दिया। फील्ड लास्ट स्टेप में ऑन कर देते हैं। कैसे, लोकेशन लेते रहते हैं, स्टेटर का पोल कहाँ पे है, जैसे ही विपरीत पोल क्रिएट होने की संभावना होती है उसी समय ऑन कर देते हैं। फील्ड जैसे ही ऑन करते हैं, स्टेटर का पोल जो है रोटर के पोल के साथ में लॉक हो जाता है, जैसे या, यहाँ हमने डिस्कस किया अभी। देखिए मान लीजिए कि ये स्टेटर का यहाँ साउथ पोल आया है किसी समय और यहाँ नॉर्थ पोल आया है किसी समय, उसी समय इसकी सप्लाई को हम ऑन करेंगे क्योंकि ये तीन हज़ार आर पी एम पे घूम रहा है, ये भी तीन हज़ार आर पी एम पे घूम रहा है, ये प्राइम मूवर की मदद से। इनको हमने जैसे ही सप्लाई ऑन करेंगे लॉक हो जाएगा। लॉक हो जाएगा तो ये पोल क्या करेगा, ये फील्ड क्या करेगा, इसको अपने साथ उसी स्पीड से रोटेट कराएगा जिस स्पीड से ये खुद जा रहा है। तो क्या होगा, ये छोड़ेगा नहीं। अब क्या है, जो प्राइम मूवर से हम घुमा रहे हैं अब उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तो क्या करेंगे, लास्ट स्टेप में ये प्राइम मूवर को हम डीकपल कर देंगे। डीकपल, डीकपल का मतलब इसको खोल देंगे, हटा देंगे, तो ये क्या होगा, ये अलग हो जाएगा। ये अलग हो जाएगा तो इसको अब ज़रूरत नहीं है, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, मोटर स्टार्ट हो चुका है क्योंकि इसकी मैग्नेटिक लॉकिंग हो गई है फील्ड की। अभी मोटर अपने से चलता रहेगा। अब इस पर आप लोड दे सकते हैं क्योंकि अभी मोटर चल चुका है। This motor has now started running. ये देखिए इस तरह भी व्यवस्था कर सकते हैं। ये प्राइम मूवर है या पोनी मोटर कह सकते हैं। ये है synchronous motor, ये synchronous motor है। पहले स्टेप में बताया जो स्टेप वही फॉलो करेंगे। शाफ्ट पहले कपल कर देंगे दोनों का धुरा, इसको स्टार्ट कर देंगे, इसका थ्री फेज सप्लाई ऑन करेंगे। जैसे ही दोनों, जैसे ही ये सिंक्रोनस स्पीड, इसकी, इसकी स्पीड बढ़ाते जाएंगे, कितना ले जाएंगे सिंक्रोनस स्पीड तक। सिंक्रोनस स्पीड कैसे कैलकुलेट करेंगे, one twenty F upon P से। चार पोल का है तो पंद्रह सौ आर पी एम, दो पोल का है तो तीन हज़ार, छः पोल है तो छः पोल के लिए आप कैलकुलेट कर लीजिए, हाँ, one twenty into fifty upon six, तो ये हो जाएगा एक हज़ार आर पी एम। तो जो भी होगा, इतने पोल होंगे उसके हिसाब से SYNCHRONOUS स्पीड होगी। जैसे ही SYNCHRONOUS स्पीड पे पहुंचेगा, हम इसके स्टेटर के पोल की लोकेशन लेते रहते हैं, एक इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं। जैसे ही विपरीत पोल की पैदा होने की गुंजाइश होती है वैसे ही इसका फील्ड ऑन कर देते हैं। फील्ड ऑन करने से उसका पोल लॉक हो जाता है, वो उसी में घुमाने लगता है। फिर इसको हम क्या करते हैं, डी कपल कर देते हैं, डी कपल, ये हट जाता है। फिर दोबारा स्टार्ट करना होगा तो फिर जोड़ के करेंगे, बट इस समय मोटर चल चुका है। अब इसको डी कपल कर देंगे। अब ये, ये जो है मोटर अब यहाँ पे रहेगा, ये मोटर अब चलता रहेगा, फिर रुकेगा तो दोबारा ये प्रोसेस करेंगे। इस तरह की भी व्यवस्था हो सकती है। ये प्राइम मूवर है, दिस इज प्राइम मूवर, इस तरह की भी व्यवस्था हो सकती है। इसमें देखिए बेल्ट के साथ में इसको, ये है SYNCHRONOUS MOTOR है, दिस इज SYNCHRONOUS MOTOR। ये इसके साथ में क्या करेंगे, इसको ऑन करेंगे, ये चलने लगेगा, ये चलेगा तो ये भी चलेगा, ये भी रोटेट करेगा। अब SYNCHRONOUS स्पीड तक ले जाएँगे और इसको थ्री फेज सप्लाई ऑन कर देंगे। जैसे ही विपरीत पोल आएँगे, अगल बगल रहेंगे, पैदा होने की गुंजाइश होगी, उसी समय हम इसके फील्ड की सप्लाई को ऑन कर देंगे और वो लॉक हो जाएगा। तो इस तरह से भी मोटर को स्टार्ट करते हैं, इसको बोलते हैं starting with the help of prime mover. दूसरा विधि है स्टार्ट करने की, starting with the help of damper windings. इसमें प्राइम मूवर में दोष ये है कि वी हैव टू फैसिलिटेट और प्रोवाइड, इसका कॉस्ट बढ़ जाएगा, ये अलग से प्राइम मूवर रखना पड़ेगा आपको। SYNCHRONOUS MOTOR की ज़रूरत है लेकिन हमको ये रखना पड़ेगा अलग से स्टार्ट करने के लिए, केवल SYNCHRONOUS MOTOR के साथ ही हमको ये रखना पड़ेगा अलग से स्टार्ट करने के लिए। थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ जाएगी क्योंकि वो, वो मोटर जिसका कोई मतलब नहीं है हमारे लिए, केवल स्टार्ट करने में काम आती है, इसलिए उससे ज़्यादा बेहतर चॉइस ये होती है with the help of damper windings. इसमें कोई प्राइम मूवर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें क्या करते हैं, जो फील्ड पोल हैं, फील्ड पोल, उसमें क्या करते हैं, देखिए कापर के इस तरह से बार भर देते हैं। फील्ड वाइंडिंग तो रहती ही है, फील्ड वाइंडिंग तो है ही है, साथ ही साथ ये जो पोल फेस है, पोल का फेस, कापर का इस तरह से टुकड़ा या एल्युमिनियम का बार इंसुलेट, इंसुलेशन लगा के स्लॉट में, इसके ऊपर भी इंसुलेशन लगा के इस तरह से रख देते हैं। ऐसे कापर के होते हैं, कंडक्टिंग रहने चाहिए, या एल्युमिनियम के होते हैं। इस तरह से करके इधर के सारे भाग आपस में कापर से जोड़ देते हैं, इधर के सारे भाग आपस में जोड़ देते हैं। इसको बोलते हैं डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार। तो ये है डैम्पर बार हैं, कापर के रॉड होती हैं, रॉड। तो इसको इंड कनेक्शन के माध्यम से आपस में जोड़ देते हैं, इंड कनेक्शन से शॉर्ट सर्किट कर देते हैं, इसको आपस में इधर जोड़ देते हैं, इसको आपस में इधर जोड़ देते हैं। अब इससे क्या होगा कि अगर इस तार में अगर ईएमएफ पैदा हुआ या वोल्टेज पैदा हुआ तो अब इसमें करंट पैदा होगी आई, इसीलिए जोड़ा गया है इधर से।
क्यों जोड़ा है साइड से? क्योंकि इसमें करंट पैदा करना है। करंट क्यों पैदा होगी? जब इसमें ईएमएफ पैदा होगा तो देखिए यहाँ पे डैम्पर बार क्या है, ये डैम्पर बार इसमें यहाँ भर दिए जाते हैं इधर पोल फेस में ऐसे, और इधर से इसको शॉर्ट सर्किट कर देते हैं इधर से। फील्ड वाइंडिंग तो रहती ही है पोल पे, फील्ड वाइंडिंग के साथ साथ क्या होता है, डैम्पर वाइंडिंग बोलते हैं। डैम्पर वाइंडिंग देखिए, देख लीजिए डैम्पर वाइंडिंग कैसे होती है ऐसे, और दिखा रहे हैं। देखिए डैम्पर वाइंडिंग कहाँ होती है, डैम्पर वाइंडिंग देखिए फील्ड वाइंडिंग तो ये है, दिस इज फील्ड वाइंडिंग, ये फील्ड वाइंडिंग है, इसका काम क्या है, फील्ड फ्लक्स प्रोड्यूस करता है ये। ये, ये क्या है, फील्ड वाइंडिंग है। तो डैम्पर वाइंडिंग कहाँ होती है, यहाँ, यहाँ स्लॉट कर काट देते हैं खांचे, उसमें कॉपर के बार भर देते हैं, इसमें इंसुलेशन लगा के ऐसे, उसको बोलते हैं डैम्पर वाइंडिंग। ये डैम्पर वाइंडिंग इस तरह से भरी जाती है यहाँ पे पोल फेस में। इधर का भाग सब आपस में जोड़ देंगे, इधर के भाग सब आपस में जोड़ देंगे। अब क्या होगा, अब इसमें अगर ईएमएफ पैदा होगा तो इसमें करंट प्रवाहित होगी, करंट। तो वो कैसे हेल्प करती है मोटर को स्टार्ट करने में, इसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे। देखिए जी, ये है डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार। ये डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार कैसे दिखते हैं, ऐसे डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार ऐसे, दिस इज डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार। देखिए एक्चुअल मोटर में डैम्पर वाइंडिंग कैसे होती है, ये, ये डैम्पर वाइंडिंग है, ये पोल फेस में ऐसे होती है डैम्पर वाइंडिंग्स। फील्ड वाइंडिंग तो ऐसे होती है इधर, इसमें फील्ड वाइंडिंग इधर होगी यहाँ पे इस भाग में, इसका काम होगा फील्ड फ्लक्स प्रोड्यूस करना। डैम्पर वाइंडिंग क्या करती है, स्टार्टिंग में हेल्प करती है, स्टार्टिंग में मदद करती है। तो इधर के सिरे आपस में जोड़ दिए, इधर के सिरे आपस में जोड़ दिए। देखिए यहाँ डैम्पर वाइंडिंग दी है, ये क्या है, ये फील्ड वाइंडिंग है, ये फील्ड वाइंडिंग है कॉपर की, इसका काम है फील्ड फ्लक्स प्रोड्यूस करना। डैम्पर वाइंडिंग देखिए क्या, डैम्पर बार स्लॉट में ये भर दिए जाते हैं इस तरह से रॉड कॉपर के या एल्युमिनियम के कंडक्टिंग, और इनको आपस में जोड़ दिया जाता है ऐसे, तो इसको बोलते हैं डैम्पर वाइंडिंग या डैम्पर बार। इनका काम क्या होता है, ये SYNCHRONOUS MOTOR को स्टार्ट करने में मदद करते हैं। इनकी मदद से SYNCHRONOUS MOTOR जो है स्टार्ट होती है, सेल्फ स्टार्टिंग हो जाती है, प्राइम मूवर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये कैसे हेल्प करते हैं इसके बारे में अभी बात करेंगे। और देखिए जी डैम्पर वाइंडिंग कहाँ है, कैसे दिखती है ये, this is damper winding, this is called damper winding and it is short circuited through this.
ये डैम्पर वाइंडिंग दिख रही हैं, द डैम्पर वाइंडिंग्स हैं, ये डैम्पर वाइंडिंग्स हैं, ये इस तरह से होती हैं। ये डैम्पर वाइंडिंग है, कहाँ होती हैं डैम्पर वाइंडिंग्स? देखिए ये डैम्पर वाइंडिंग यहाँ इस इस भाग में होती हैं, इस भाग में, इस, इसके, इसमें ये ये तो फील्ड वाइंडिंग है, दिस इज फील्ड वाइंडिंग. इस, ये डैम्पर वाइंडिंग उस फेस में होती है। कहाँ होती है डैम्पर वाइंडिंग? डैम्पर वाइंडिंग यहाँ होती है इस भाग में, ऐसे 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 स्लॉट बना के उसी में कॉपर के वो भर देते हैं टुकड़े इस तरह से। अब क्या होता है देखिए, डैम्पर वाइंडिंग कैसे हेल्प करती हैं इसको स्टार्ट करने में, हाउ हाउ दे हेल्प. अब ये देखिए फील्ड रोटेट कर रहा है, फील्ड रोटेट कर रहा है, हैं, तो कैसे ये हेल्प करती हैं डैम्पर वाइंडिंग्स, इसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। हाउ डैम्पर वाइंडिंग्स हेल्प. तो देखिए फील्ड रोटेट कर रहा है। शुरुआत में क्या करते हैं कि शुरुआत में हम फील्ड सप्लाई को ऑफ रखते हैं, फील्ड सप्लाई ऑफ रख के स्टेटर पे three phase AC supply on कर देते हैं। स्टेटर पे three phase AC supply on कर देते हैं, three phase AC. Field supply off है, यहाँ पे ऑफ, फील्ड ऑफ है, फील्ड पे कोई पोल नहीं है, यहाँ पे कोई पोल नहीं है, there is no pole here, field is off, but AC supply is switched on. On कर दिया एसी सप्लाई, कहाँ पे? स्टेटर पे। स्टेटर पे एसी सप्लाई ऑन करने से क्या होगा? स्टेटर का फील्ड पैदा होगा, हमने आपको बताया बताया था स्टेटर पे फील्ड पैदा होता है, उसका मान कितना होता है? Three point two five M. और वो किस स्पीड से घूमता है? वो SYNCHRONOUS स्पीड से घूमता है, इसके बारे में बात किए हैं, three point two five M. और ये घूमता है SYNCHRONOUS स्पीड से one twenty F upon P. दो पोल के लिए होगा तो ये घूमेगा तीन हज़ार आर पी एम से, चार पोल का होगा तो पंद्रह सौ आर पी एम से। अब वो फील्ड जो रोटेट कर रहा है तो वो क्या करता है, देखिए जो फील्ड रोटेट कर रहा है वो फील्ड क्या क्या करता है, वो फील्ड जो है इस डैम्पर वाइंडिंग को कट करते हुए जाता है। फील्ड रोटेट कर रहा है इस दिशा में, मान लीजिए फील्ड इस दिशा में जा रहा है रोटेट करते हुए, तो वो क्या करेगा, डैम्पर वाइंडिंग के जो कंडक्टर्स हैं इन कंडक्टर्स को कट करता है, कट करते हुए जाता है। किस स्पीड से कट करेगा? फेरा SYNCHRONOUS स्पीड से, N S one twenty F upon P. तो अगर तीन हज़ार, अगर दो पोल के लिए है, दो पोल का ये मोटर है, तो ये थ्री फेस फील्ड जो रोटेट कर रहा है किस स्पीड से? तीन हज़ार आर पी एम से। तो ये जो फील्ड रोटेट कर रहा है तो डैम्पर वाइंडिंग के कंडक्टर्स को कट करता है, तो उसमें फराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नियम से ईएमएफ पैदा हो जाता है, क्योंकि फ्लक्स परिवर्तित हो रहा है तो इसमें विद्युत वाहक बल प्रेरित हो जाएगा, इसमें विद्युत वाहक बल प्रेरित हो जाएगा तो इसमें धारा पैदा हो जाएगी, धारा पैदा हो जाएगी तो धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर बल लगता है, तो इन सभी पे बल लगेगा। और लेंज के नियम से बल की दिशा वह होगी कि प्रेरित विद्युत वाहक बल जो है उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण वो उत्पन्न होता है। तो इस पे जो बल लगेगा उस दिशा में लगेगा कि विरोध हो, किसका विरोध हो?
ये जो फ्लक्स कट कर रहा है उसका, तो इसलिए डैम्पर वाइंडिंग पे इनकी वजह से एक टार्क लगता है उसी दिशा में, जिस दिशा में फील्ड घूम रहा है। फील्ड घूम रहा है इस दिशा में SYNCHRONOUS स्पीड से, तो इस पर भी टार्क लगेगा उसी दिशा में। मान लीजिए रोटर है तो रोटर पे भी टार्क लगेगा उसी दिशा में, रोटर भी घूमना शुरू कर देगा। क्यों? लेंज के नियम से प्रेरित विद्युत वाहक बल जो इसमें पैदा हुआ है उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण स्वयं उत्पन्न हुआ है। तो इस पे जो धारा प्रवाहित हो रही है चालकों में, ये फील्ड में रखा है, तो ये इस पर धारावाही चालक चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर टार्क लगता है, बल लगता है, बलाघूर्ण लगता है, तो इसकी वजह से घूमेगा उस दिशा में लेंज के नियम से उसी दिशा में घूमेगा। तो ये फ्लक्स कट करता रहेगा जब तक कि इसकी स्पीड जो है SYNCHRONOUS स्पीड तक ना हो जाए। तो क्या होगा कि स्पीड इसकी बढ़ती जाएगी। डैम्पर वाइंडिंग में जो ईएमएफ पैदा हुआ है उस ईएमएफ की वजह से इसमें करंट पैदा हुई है। करंट की वजह से ये जो फील्ड इसको कट करता हुआ जा रहा है इस दिशा में, लेंज के नियम से इसका विरोध होगा। तो क्या होगा, इस पे उसी दिशा में टार्क लगेगा, उसी दिशा में ये भी घूमने लगेगा। तो फील्ड घूम रहा है SYNCHRONOUS स्पीड से, मान लीजिए रोटर भी घूमने लगा एन आर स्पीड से। तो जब तक SYNCHRONOUS स्पीड जो है रोटर की स्पीड से ज़्यादा होगी, फील्ड इसको कट करेगा। फील्ड इसको कट करता हुआ जा रहा है, डैम्पर वाइंडिंग को इधर कट करता हुआ SYNCHRONOUS स्पीड से जाएगा शुरू में। जब फिर जब ये डैम्पर वाइंडिंग स्थिर है, जब डैम्पर वाइंडिंग स्थिर है यानी रोटर स्थिर है, जब रोटर स्थिर है तो इसको फील्ड किस स्पीड से कट, कट करता हुआ जा रहा है, SYNCHRONOUS स्पीड से, यानी 3000 आरपीएम से, अगर दो पोल का है तो 3000 आरपीएम से। तो ये उसी दिशा में घूमेगा, ये डैम्पर वाइंडिंग पे टार्क लगेगा उसी दिशा में, तो उसी दिशा में ये भी घूमने लगेगा। तो क्यों, क्यों घूमेगा? क्योंकि लेंज के नियम से विरोध हो रहा है। प्रेरित विद्युत वाहक बल उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण उत्पन्न हो रहा है। तो इसमें धारा जो प्रवाहित हो रही है, इसमें जो टार्क जो पैदा हो रहा है उसकी वजह से उसी दिशा में घूमने लगेगा। इसकी स्पीड बढ़ती जाएगी। क्यों बढ़ती जाएगी? क्योंकि जब तक SYNCHRONOUS स्पीड यानी फील्ड के घूमने की जो स्पीड है ज़्यादा होगी और इसके घूमने की स्पीड जब तक कम होगी, this is N R and N S, N S speed से फील्ड घूम रहा है, एन आर स्पीड से डैम्पर वाइंडिंग या ये पोल घूम रहा है या रोटर घूम रहा है। अभी पोल हमने क्रिएट नहीं किया है, अभी तो, अभी तो डैम्पर वाइंडिंग में उसकी वजह से घूम रहा है। तो जब तक इसकी स्पीड ज़्यादा होगी फील्ड की, इसकी स्पीड से रोटर की, तब तक कट करेगा, तब तक ईएमएफ पैदा होगा, तब तक इसमें विरोध होगा, तब तक ये उस दिशा में बढ़ता जाएगा। तो रोटर की स्पीड जो है एन आर, ये बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। किस स्पीड तक पहुंचेगी? SYNCHRONOUS स्पीड तक। जब तक SYNCHRONOUS स्पीड तक नहीं जाएगा तब तक जो है फील्ड कट करेगा डैम्पर वाइंडिंग को। फील्ड डैम्पर वाइंडिंग को कब तक कट करेगा? जब तक कि इसकी स्पीड SYNCHRONOUS स्पीड के बराबर नहीं हो जाती है, क्योंकि इसी स्पीड से जब दोनों घूमेंगे तो कट नहीं करेगा, उसके पहले जो है कट करेगा, क्योंकि इस फील्ड की स्पीड ज़्यादा है, इसके घूमने की स्पीड कम है। तो ये इसकी स्पीड बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। अब क्या होगा, जैसे ही ये SYNCHRONOUS स्पीड पे पहुंचेगा फील्ड इसको कट करना बंद कर देगा, उसके बाद ये स्लो होने लगेगा। तो यही हम मौका देखते रहेंगे, जैसे ही SYNCHRONOUS स्पीड पे पहुंचेगा वैसे ही क्या करेंगे, वैसे ही हम फील्ड की सप्लाई को ये देख करके कि विपरीत पोल, विपरीत पोलों की पोजीशन देखते रहेंगे कि यहाँ पे बन रही है कि नहीं। जैसे ही यहाँ पे स्टेटर का साउथ पोल आया वैसे ही हम क्या करेंगे, आ, रोटर का नॉर्थ यहाँ जैसे ही पैदा होने की गुंजाइश रहेगी और यहाँ पे साउथ हो, स्टेटर का साउथ यहाँ, रोटर का नॉर्थ यहाँ, जैसे ही देखिए फील्ड घूम रहा है तीन हज़ार आरपीएम से इधर, रोटर घूम रहा है वो भी तीन हज़ार आरपीएम से इधर। रोटर क्यों घूम रहा है, इसमें डैम्पर वाइंडिंग की वजह से टार्क लग रहा है, उसकी वजह से। अभी फील्ड ऑफ है, फील्ड ऑफ। जैसे ये तीन हज़ार आरपीएम पे पहुंचेगा विपरीत पोल की पोजीशन मिलेगी, लोकेशन, वैसे ही क्या करेंगे हम सप्लाई को ऑन कर देंगे। फील्ड की सप्लाई को ऑन करते ही क्या होगा, पोल आपस में लॉक हो जाएंगे। पोल आपस में लॉक हो जाएंगे तो क्या होगा, ये डैम्पर वाइंडिंग जो है उसी स्पीड से घूमने लगेगी, रोटर उसी स्पीड से घूमने लगेगा जिस स्पीड से फील्ड घूम रहा है। अब क्या होगा, अब ये पोल लॉक हो जाएंगे। ये पोल जो है स्टेटर का फील्ड और रोटर का फील्ड क्या होगा, मान लीजिए स्टेटर का साउथ है, रोटर का नॉर्थ है, यहाँ स्टेटर का नॉर्थ है, रोटर का साउथ है, यहाँ साउथ, यहाँ नॉर्थ, यहाँ साउथ, यहाँ नॉर्थ, तीन हज़ार आरपीएम से घूम रहे हैं। जैसे ये, ये सिचुएशन जैसे ही बनेगी वैसे ही यहाँ फील्ड की सप्लाई ऑन करेंगे, ये विपरीत पोल लॉक हो जाएंगे आपस में। अब ये उसी स्पीड से रोटर घूमेगा जिस स्पीड से फील्ड घूम रहा है। अब दोनों की स्पीड सेम है, दोनों की स्पीड सेम है, मतलब N S equal to N R, synchronous speed और रोटर की स्पीड दोनों बराबर हैं। अब डैम्पर वाइंडिंग उसी स्पीड से घूम रही है जिस स्पीड से फील्ड घूम रहा है। डैम्पर वाइंडिंग घूम रही है किस स्पीड से, एन एस। फील्ड किस स्पीड से घूम रहा है, वो भी एन एस। इसकी भी स्पीड एन एस, फील्ड की स्पीड भी एन एस। अब ये कट नहीं करेगा, इसमें कोई ई एम एफ भी पैदा नहीं होगा, कोई इसमें करंट भी पैदा नहीं होगी, तो डैम्पर वाइंडिंग में अब कोई टार्क भी डेवलप नहीं होगा। तो ये जब SYNCHRONOUS स्पीड पे लॉक हो जाएगा, फील्ड जब लॉक हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगी मोटर, तो डैम्पर वाइंडिंग में कोई ई एम एफ पैदा नहीं होता है। और डैम्पर वाइंडिंग बिना किसी करंट के, बिना किसी ई एम एफ के, there is no E M F, there is no current, तो ये डैम्पर वाइंडिंग अपना काम इस तरह से स्टार्ट करने के समय हेल्प करती है। बाद में रन करते समय इसमें कोई करंट, कोई टार्क पैदा नहीं होता है, क्योंकि दोनों के घूमने की स्पीड सेम हो जाती है फील्ड की और डैम्पर वाइंडिंग की, इसलिए इसमें कोई करंट, कोई ईएमएफ पैदा नहीं होता है। और ये डैम्पर वाइंडिंग ऐसे ही पड़ी रहती है, तो ये केवल स्टार्टिंग में हेल्प करती है बस। तो इसको लगाने से प्राइम मूवर का जो रिक्वायरमेंट है वो ख़त्म हो जाता है और मोटर जो है इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं। सिंक्रोनाइज वैसे ही करते हैं जैसे कि प्राइम मूवर से विपरीत पोल की हम लोकेशन लेकर के ही ऑन करते हैं। समान पोल अगर साथ में रहेंगे तब ऑन करेंगे तो क्या होगा, देखिए मान लीजिए कि यहाँ पे स्टेटर का साउथ है, यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ साउथ है, यहाँ नॉर्थ है। अगर मान लीजिए हम फील्ड सप्लाई ऐसा ऑन करें कि यहाँ साउथ हो यहाँ नॉर्थ ऐसा ऐसा हो जाए, सेम पोल अगर सा, साथ साथ हो जाएंगे तो क्या होगा, लॉकिंग नहीं होगी, बहुत तेज़ से रिपल्सन होगा, इस पे पीछे की तरफ धक्का लगेगा बहुत तेज़, रिपल होगा बहुत तेज़ झटके के साथ में। ये जो प्राइम मूवर से अगर घुमा रहे हैं तो भी ये रुक जाएगा, डैम्पर वाइंडिंग से घुमा रहे हैं तो भी रुक जाएगा, और बहुत जर्क आएगा, शाफ्ट टूट सकता है, ये पोल टूट सकता है, ब्रेक हो सकता है। इसीलिए should be, uh, very very clear that when their opposite poles are in the same direction, then only field supply should be, uh, uh, put, put in off in on position. On तभी करेंगे जब विपरीत पोल एक सीध में रहें, सेम पोल सीध में रहेंगे उस समय ऑन करेंगे तो रोटर स्टार्ट नहीं होगा बल्कि रुक जाएगा, प्राइम मूवर के साथ में होगा तो भी रुक जाएगा, झटके के साथ में, और ब्रेक हो सकता है, टूट सकता है। There is possibility this might break. So इस तरह से synchronous motor को स्टार्ट करने की हमने बताई दो विधियाँ। पहली विधि क्या बताई, पहली विधि बताई with the help of prime mover. Prime mover से क्या करते हैं, फील्ड की स्पीड, देखिए ये फील्ड है, ये, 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 ये स्टेटर का फील्ड है और रोटर का ये, ये मान लीजिए स्टेटर का नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ चार पोल होंगे। विपरीत प्राइम मूवर की मदद से ले जाते हैं, जैसे ही विपरीत पोल सीध में आते हैं वैसे ही फील्ड की सप्लाई ऑन कर देते हैं और ये लॉक हो जाता है। तो और डैम्पर वाइंडिंग से कैसे स्टार्ट करते हैं, डैम्पर वाइंडिंग में इसमें कंडक्टर्स होते हैं, उनको फील्ड कट करता है, फिर शुरुआत में फील्ड नहीं देते हैं स्टेट रोटर पे, जब ये इसको कट करता है तो ये इसमें ईएमएफ पैदा होता है, इसमें करंट पैदा होती है, इसमें टार्क पैदा होता है, ये भी उसी दिशा में घूमता है लेंज के नियम से। जब ये synchronous स्पीड पे पहुंचता है, जैसे विपरीत पोल आते हैं सीध सीध में, वैसे ये सप्लाई को हम ऑन कर देते हैं और ये लॉक हो जाता है। फिर डैम्पर वाइंडिंग में कोई ईएमएफ पैदा नहीं होता, कोई टार्क पैदा नहीं होता। Thank you for watching this video, thank you so much.